दोस्तों, अभी तक आप लोग सुनते हुए आ रहे हैं फोल्ड फोन के बारे में कि सैमसंग ने फोल्डिंग वाला फोन निकाला है, स्क्रीन फोल्ड हो जा रहा है। तो अब जो है लैपटॉप भी फोल्ड वाले आ गए हैं। आसूस निकाल दिया है, आसूस लेकर के आ गया है fold laptop. तो अभी आप कहेंगे कि लैपटॉप तो पहले से ही फोल्ड होता है, तो एक्चुअली लैपटॉप फोल्ड होता है, यानी कि कीबोर्ड का सेक्शन और डिस्प्ले फोल्ड होता है, लेकिन ये पूरी स्क्रीन भी फोल्ड होगी। यानी टोटल मिला करके आपका जो कीबोर्ड की अगर हम बात करें तो कीबोर्ड और डिस्प्ले मिला करके तीन फोल्ड हो जाएंगे। एक कीबोर्ड अलग हो जाएगा और डिस्प्ले को एक फोल्ड कर देंगे और उसके ऊपर से आप कीबोर्ड रख देंगे, तो इस तरीके से ये बन जाएगा, यानी कि स्क्रीन इसकी पूरी फोल्ड हो जाएगी। इस तरीके का लैपटॉप है। इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में जानेंगे, बड़ा ही इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाली है। लेना नहीं लेना वो एक अलग बात है, लेकिन कोई नई चीज़ आ गई है तो उसके बारे में जानना चाहिए सभी को, हम सभी को जान लेना चाहिए कि एक्चुअली ये है क्या, ताकि हम किसी और को बता भी सकें और कोई कह रहा है तो हम जान भी सकें कि हम इसको जानते हैं पहले से, क्योंकि हमने वीडियो देखा हुआ है। तो दोस्तों, इसे जानने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें और वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला बढ़ाते रहें और प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि आपके कमेंट के आधार पर ही वीडियो आती हैं। तो आइए दोस्तों, हम लोग समझते हैं। तो एक्चुअली ये जो लैपटॉप है ये आसूस ने निकाला है, ASUS Zenbook 17 fold OLED ये लैपटॉप है, जिसके बारे में हम लोग समझेंगे एक एक करके कि क्या क्या खास बात है। तो सबसे पहले प्राइस के बारे में भी हम बात करेंगे, थोड़ा सा वेट कीजिए। इसके स्पेसिफिकेशंस को थोड़ा सा जो है आप ध्यान दें कि इस कितना हाई एंड बनाया हुआ है, कितना गजब का बनाया हुआ है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोसेसर की। तो इसके अंदर ट्वेल्थ जनरेशन का इसके अंदर प्रोसेसर लगा हुआ है, आई सेवन ट्वेल्व फिफ्टी यू, यानी आई सेवन बारह पचास यू का इसके अंदर प्रोसेसर लगा हुआ है, जिसकी बेस क्लॉक फ्रीक्वेंसी है वन पॉइंट वन गीगाहर्ट्ज़ और ट्वेल्व एम बी कैच के साथ में आता है। इसको बूस्ट के बाद जो है फोर पॉइंट सेवन गीगाहर्ट्ज़ तक टर्बो बूस्ट में लेकर के जा सकते हैं, यानी वन पॉइंट वन गीगाहर्ट्ज़ तो फोर पॉइंट सेवन गीगाहर्ट्ज़ आप समझ सकते हैं। यानी कि आप लो वर्क कर रहे हैं तो इसका बैटरी बैकअप बड़ा ही शानदार मिलने वाला है, क्योंकि बहुत ही लो फ्रीक्वेंसी पे काम करेगा। जैसे जैसे लोड देंगे वैसे वैसे बढ़ते बढ़ते ये फोर पॉइंट सेवन तक जाएगा, यानी बहुत बड़े बड़े काम आप इस पर कर सकते हैं। इसके अंदर जो है आपको बारह कोर देखने को मिल जाएगा, दो इसके अंदर जो है परफॉर्मेंस कोर देखने को मिलेगा और आठ इसके अंदर जो है एफिशिएंट कोर देखने को मिलता है। कुल मिला जुला करके ये प्रोसेसर बड़ा ही पावरफुल प्रोसेसर है जो इसके अंदर लगा हुआ है। बाकी मेमोरीज की अगर हम बात करें तो इसके अंदर जो रैम लगी हुई है वो sixteen G B L P D D R five लगी हुई है, ऑन बोर्ड लगा हुआ है, वो अलग से नहीं आप उसको लगा पाएंगे। सोलह जी बी जो है ऑन बोर्ड ही है, उसको आप चेंज नहीं कर सकते, उसको आप निकाल नहीं सकते, लगा नहीं सकते। फिफ्टी टू मेगाहर्ट्ज़ वाली सोलह जी बी रैम ये ऑलरेडी इतना हाई पावर में है, इससे ऊपर की हमें इस लैपटॉप के अंदर जरूरत ही पड़ने वाली नहीं है।
बाकी स्टोरेज की बात करें तो वन टीबी का M dot two N V M E P C I E four point zero वाली इसके अंदर जो है परफॉर्मेंस एस एस डी लगी हुई है, जो कि टोटली जो कॉम्बिनेशन बन रहा है ये बड़ा ही पावरफुल कॉम्बिनेशन बन रहा है, जिसकी वजह से इसका परफॉर्मेंस बहुत ही हाई एंड निकल करके आने वाला है। बाकी डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो इसके अंदर 17.3 इंच जो है डिस्प्ले लगा हुआ है, 2.5 के वाला डिस्प्ले इसके अंदर रेजुलेशन के साथ में आता है, यानी 4K भी नहीं है, फुल एचडी भी नहीं है, बीच वाला जो आता है 2K का वो डिस्प्ले इसके अंदर लगा हुआ है। पच्चीस साठ इंटू उन्नीस बीस जो है इसके अंदर फोल्ड वाला इसके अंदर लगा हुआ है, four into three aspect ratio इसके अंदर आपको मिल जाता है। टच स्क्रीन भी है, यानी कमाल का डिस्प्ले है, टच स्क्रीन के साथ में आएगा। 0.2 एम एस जो है इसका रिस्पॉन्स टाइम है। 500 nits H D R peak brightness वाला 500 निट्स के साथ में, यानी कि आप बाहर भी रह करके आप इसको यूज कर सकते हैं बेहिचक होकर के, मस्त वर्क करेगा। बाकी 100% PCI P3 colour gamut के साथ में ये आता है और H D R two black 500 1.07 million colour के साथ में आता है, यानी कि आप इस पर कितना भी ग्राफिकली डिजाइनिंग्स वगैरह आपको कलर एक्यूरेसी जिसमें चाहिए वो सारे काम आप इसमें कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन जो है ये लैपटॉप आपके लिए हो सकता है। बाकी ग्राफिक इसके अंदर एराइजेक्सी ग्राफिक है जो कि बहुत अच्छा काम कर देता है, अलग से जरूरत नहीं है इस टाइप के प्रोफेशनल काम के लिए, क्योंकि बहुत बड़ी गेमिंग इस पर करने के लिए गेमिंग लैपटॉप नहीं है या फिर वीडियो एडिटिंग्स के लिए नहीं है। फिर भी आप इस पर जो है एक अच्छे लेवल से प्रीमियर प्रो हो गया, ये सारी चीजें चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है इस पर, क्योंकि इसका बाकी का पावर बहुत अच्छा है। बाकी विंडोज 11 होम के साथ में ये आएगा और इसके साथ में ही ऑफिस होम के साथ में आएगा, स्टूडेंट वर्जन 2021 के साथ में ये आएगा। बाकी ये बहुत ही खूबसूरत थिन एंड लाइट वेट में है, जितने भी ये मात्र 1.5 केजी वेट है। 17 इंच स्क्रीन फोल्डेबल के साथ में इतने सारी फैसिलिटीज होने के बाद भी जो है मात्र ये 1.5 केजी वेट के साथ में आ रहा है, तो कहीं ना कहीं बहुत अच्छा इसका परफॉर्मेंस हो सकता है। 75 वाट हर्ट्स की इसके अंदर जो है बैटरी लगी हुई है और 9.5 हर्ट्स तक की बैटरी बैकअप जो है क्लेम कर रही है। 6-7 घंटा चला भी तब भी बहुत है। कमाल का लैपटॉप ये होने वाला है। लेकिन कमाल का फीचर तो आपने देखा, इसका प्राइस इतना ज्यादा है कि क्या कहना, इस प्राइस में तो संभव ही नहीं है। ये करीब करीब 4 लाख रुपए इसका प्राइस है। ऑफर में अभी चल रहा है प्रमोशन के लिए, तो ये 3,30,000 रुपए इसका जो है फिलहाल अमेजोन पर प्राइस है। तो क्या कहूँ किसको बाय करना चाहिए किसको नहीं, लेकिन जिनको बजट का कोई टेंशन नहीं है, अलग सा लैपटॉप चाहिए, अलग थलग सा, वो लोग इसको बाय कर सकते हैं, क्योंकि हम लोगों के बस की तो ये है नहीं, खास करके मेरे बस की बात नहीं है, मैं तो सोच भी नहीं सकता इसके लिए। आप क्या कहते हैं इस लैपटॉप के बारे में, प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं अगले किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को Subscribe करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।